आज की जर्मेशन को बताना जरूरी है कि सुभाश चंद जैसे लोग आज भी राष्ट वादियों को क्यों फ़साया जा रहा है आज से पहले भी यही होता था जिनका कद चोटा था जो बौने थे उनको डर था इसलिए मैंने अपने एक भाशन में कहा कि यह एक ट्रेजडी नहीं है यह उससे भी बड़ी ट्रेजडी यह है कि इस नहरू परिवार का जब आदमी प्रधान मंतरी बनता है अपने ही लोगों की बली लेता है नहरू जी प्रधान मंतरी बने इस देश के एक बहादूर आदमी जिसने दुनिया में जाकर के चैलेंज किया आपके नौर् 26,000 लोगों की फौज बनाई और 26,000 लोग उस फौज के मारे गए और यहां गाना लता मंगेश कर गा रही है कि बिना खड़क बिना ताल दे दी हमें आजादी बिना डाल के 26 हजार लोग सिर्फ इंडियन नेशनल आर्मी के मारे गए थे आजाद हिंद फौच के 21 लाख लोगों को डिवीजन में मारा और पूरे मेरट से लेके इस सिलाख के अंदर सब जगे पिड़ों के उपर लाशें लटकी हुई थी ये इतने लोग मरने के बाद अहिंसा से आजादी मिली थी आपको ये नरेटिव क्रियेट किया क्योंकि उनको मालुम था कि अगर दूसरा इतिहास पढ़ाएंगे तो ये बौने लोग जो है सत्ता से बाहर आ जाएंगे जिन्होंने अंदर साट गाट कर रखी थी मेरा गांदी जी से सिर्फ इतना ही कहना है गांदी जी आपको सत्ता नहीं चाहिए थी आपको परधान मंत्री नहीं बनना था आपने देश में एक मुकाम प्राप्त कर लिया था लोग आपकी बात पर यकीन कर रहे थे आपने देश को एक वादा किया कि मेरी लाश पे पाकिस्तान बनेगा लेकिन गान देजी आप हमें कहीं लड़ते हुए तो नजर आते कहीं धरना प्रजशन करते तो नजर आते कि आपने देश के बठने के खिलाब कोई धरना दिया प्रजशन किया आपने जिद अटली आपने नहरू जी को भी साइड लाइन कर दिया होता तो हम मानतें कि आपने कुछ इमानदारी से काम किया लेकिन आप किस-किस बात प्याड़ गए कि 14 में से एक वोट नहीं मिला कहा कि नहरू की हार तो मेरी हार है आपने उस जमाने के हाई मॉरल ग्राउंड लोगों के उस इमोशन को एक्स्प्लेट किया उन्होंने छोड़ दिया पूछिए एटली साब जब हिंदुस्तान आये थे क्योंकि भारत को जब तथाकदित आजादी के दस्तवेजों पर साइन हो रहे थे तो सियार एटली यहां आये थे आजादी के बाद में बंगाल में और बंगाल में जो गवर्नर थे उस गुप्तगू का पूरा जिकर है वो बाची जो उनके बीच में हुई है इस अविलिवल उन्होंने पूछा गवर्नर साहब ने कि ऐसी क्या वज़े थी सब चीजे तो फिजल आउट हो चुकी थी कोई रजिस्टेंस नहीं था आप भारत से क्यों गए सियार एटली का जवाब है कि सुभाज चंद बोस की वज़े से हमारे यहां फौजों में म्यूटनी हो रहा था और हम उस रोक पाने में समर्थे इसलिए that was the right time कि हम अपना face बचा के निकल गए लेकिन आपके मुल्क में जो इतिहास लिखा गया उसमें सुभाज चंद बोस एक war criminal है उसमें भगत सिंग एक आतंकवादी है यह आपके document में लिखा हुआ है आपको लगता है कि पिछले 70 साल में जो हीरो बनाए गए उन हीरो को देख करके इस देश में कोई सुभाज चंद बोस पैदा होगा कोई भगत सिंग बनना चाहेगा कोई वीर सावर गर बनना चाहेगा क्योंकि आपने अपने सही हीरो को खतम खुद कर दिया इसलिए बोने दलाल पैदा हो रहे है राजनिती में पैदा हो रहे है सत्ता तक पहुँचने के लिए कुछ भी कर लो इसलिए भारत का प्रधान मंतरी नैशनल डेफलेप्लेप्मेंट कॉंसिल की मीटिंग के अंदर जहां 28 मुक मंतरी बैठे हुए थे उसने कहा ये बात कि भारत के प्राकिर्तिक संसाधनों पे पहला हग मुसल्मानों का है ये ओन रिकॉर्ड है ये कल की बात है कोई बहुत पांच-जार साल पुरानी नहीं है इसलिए उस पार्टी को कोई शर्म नहीं आई उनका इतिहास नहीं पूछा ये कौन लोग है जिन्हों ने इस लार्जर कमुनिटी को बचाने के लिए अपने चार-चार-पांच-पांच साल के बच्चों को चिनवा दिया आपने दिल्ली में उनको मार के बहुत भादरी का काम किया एक कपूर कमीशन है मैं आज आपको बता रहा हूँ ये देश को नहीं बताए गया महत्मा गांधी के मर्डर के बाद 1969 में एक कपूर कमीशन पना है उसकी रिपोर्ट नहीं सारवजनिक की गई है पूना में महत्मा गांधी के कतल से तीन दिन पहले उसमें एक डिस्टिक मजिस्टेट और उसकी एक वाइफ का कनफेशन बयान है वो आफिसर पूना से अपने घर से बाहर डूटी पे गया हुआ था उस लेडी ने बयान दिया है कपूर कमीशन के अंदर उन्होंने अपने पूरे रिटनिस में लिखा है वो भी कोई बड़ी अफसर थी उसने कहा कि तीन दिन पहले महत्मा गांधी की हत्या से जो लोग आये थे उन्होंने कहा कि पूने के अंदर ब्रहम मडों के खिलाफ बहुत बड़ा शड्यंत्र हो रहा है और काफी लोग मारे जाएंगे क्योंकि गांधी जी के हत्या होने वाली है ये तीन दिन पहले उसने कहा है उस लेडी ने यहां तक कहा कि उस अफसर को उसने बता दिया था जो उसका पती था उसने दिल्ली भेजा दिल्ली में किसने फाइल दबाई ये कमीशन के बारे में नहीं बताया गया गया आपको वो कमीशन के रिपोर्ट निकलबा लीजे न वो छुपका दी, दबा दी हो सकता है कि सामने हो नाथूरामगोड से और गांदी जी कि हत्या से दो दिन पहले का उनका बयान देख लीजेगा ये सब कुछ अवे लेविल है इन तत्यों को देख करके देश में बदला हो रहा है या नहीं हो रहा हो एक अलग इशू है लेकिन कम से कम इस जनरेशन को सच तो पता चलेगा उनकी हत्या से दो दिन पहले गांदी ने कहा था कि ये कॉंग्रेस पार्टी को एक आंदोलन है इसे समाप्त कर दिया जाए इसे एक स्वेंसेवी संस्था बना करके समाज में काम किया जाए जिन लोगों को राजनीती करनी है कोई दल बनाए अलग से करें लेकिन कुछ लोगों को लगा कि इस ये दली खतम हो गया तो हमारी दुकानी बंद हो जाएगी उन्होंने गांदी जी को थ्रेट दो बार किया और दो दिन के बाद गांदी जी समाप्त हो गया और कौन वहां खड़ा हुआ था कैसे कैसे शड्यंत रहें आपके याँ जाएए तो दरा बिरला मंदिर जाएए तो इतिहास तो देखिए दिली में जाकर के क्योंकि हम सब लोगों ने अखबारों के माध्धम से पड़ा है और उस दोर के अखबार जो एक या दो हुआ करते थे आज की तरह कोई चार सो पचास टेलिविजन नहीं थे किसने सुना गांधी के मूँ से या आवाज निकली हे राम किसने सुना था ऐसा क्रियेट कर दिया गया कि सिर्फ नहरू जी को सुनाई दिया हे राम कह रहे थे मुसीबत हो जाएगी गांधी की परसनल लाइफ के बारे में विदेश में चर्चा हो रही है उनके निजी जीवन के बारे में चर्चा हो रही है वहां नहीं कुछ बोलेंगे लेकिन जैसे ही इस देश में भारती जंता पार्टी और RSS को कॉर्णर करना हो तो दो एजेंडरे लेके खड़े हो जाओ कि RSS तो वह पार्टी है वह संगटन है जिसका नहरू जिसका गौड से जो था मेंबर था और यह देखे यह तो वीर सावर करके समर्था के तो यह बड़ा अच्छा है जैसी वह यह बोलते हैं यह बिचारे डिफेंसिव हो जाते है अब यह डिफेंसिव नहीं हो रहे है अब उनको संकर लग रहा है बिसे नया क्रियेट करो तो इस पार क्या हुआ कि उन्होंने कहा कि अच्छा जिसको तुमने हिंदू आतंकवादी क्रियेट किया था वो ही हम उसके खिलाफ उतार देते हैं जो हिंदू आतंकवादी थोरी का जनक था तो राजनीती में आदर्शवाद नहीं चलता है हम यह कहें कि राजनीती एक अलग चीज़ है तो राजनीती के जो नियम है वो आपको अच्छे लगें या ना लगें आप उसी से आप जीज सकते हैं जब आप आदर्शवादी थें यह तमाम संग के लोग होंगे यहाँ इन ही का संगठन इन ही की भारती जनता पार्टी पॉलिटिकल ट्रेनिंग लोग लेते हैं जाते हैं मैं गलत कह रहा हूँ सब मैं गलत कह रहा हूँ आप से जड़े हुए लोग होते हैं वो चले जाते हैं राज़नीती में जब वो राज़नीती में चले जाते हैं तो उनका अपना एक राजनीती के खेल हैं यह क्या कर रहे थे बिचारे यह पांच हजार साल पुरानी अपनी आदर्श समाज में बिचारे जी रहे थे कि जैसे हम इमांदार हैं दुनिया भी इमांदार होगी और अगर नहीं होगी तो हमारे हमको देख देख के हो जाएगी सौ साल से बिचारे ये कर रहे थे तो जो स्विम सिवक यहां से जाकर कि जब राजनीती करने जाता था तो थोड़े बहुत तो उसमें गुण रहते थे इनके तो जब तक ये आदर्शवास से लड़े तब तक पार्लेमेंट में ये एक फूल दो माली थे लेकिन जब इनको समझ में आ गया कि फुटबॉल के ग्राउंड में हौकी के नेम नहीं चलेंगे तो जब इन्होंने नेम बदले तो अब आहाकार मचा हुआ है ये दो घुमा रहें भई ये दो चला रहें तो आपको पांच हजार साल पुराने हत्यार से आज के इसलामिक आतंकवाद को आप सामना नहीं कर सकते अपनी सोच को बदलना होगा अपने हत्यार को बदलना होगा अपने नरेटिव को बदलना होगा अपने लोगों को उस आदर्श समाज से बाहर निकालना होगा वो आपका खौब है कि जब आदर्श विवस्ता हो जाए तो वैसी हो रहीएगा लेकिन ये समाज आदर्श समाज नहीं है जिन से लड़ रहे हैं वो आदर्श वादी लोग नहीं है एक आपकी राज का शहर है मुंबई वहाँ भी बहुत सारे लोगों को डर लगता है उसमेंसे एक शायर है जिनके मेरे बड़े भाई उनके क्लासमेंट रह चुके है उन्होंने अभी यकाया के एक बयान दे दिया और बयान दिया उन्होंने जब शीलंका के अंदर हमला हो गया और शीलंका में मरने वाले का धरम दूसरा था तो उनको संकट लगागी तो वर्ड पॉलिटिक्स में मुश्किल हो जाएगी तो जब वहां पे बुर्खे पे बैन लगाया तो हमारे यहां भी मन्चलों ने कहा साब बुर्खे पे बैन लगना चाहिए वैसे वो बगएर बुर्खे भी रहे तो उससे कोई फर्क नहीं पढ़ने वाला लेकिन फॉरण कह दिया साब कि बुर्खे पे बैन लगना चाहिए तो वो पढ़े लिखे बोले वैसे वो कहते मैं अथीस्ट हूँ मैं नहीं मानता वो अथीस्ट हैं उन्होंने फॉरण बयान दे दिया शाम को किसाब बुर्खे पे लगेगा तो गुंगट पे भी लगना चाहिए यह कहा उन्होंने लेकिन आप मेंसे किसी ने नहीं कहा मैं तो इन दौर में कहके आया पूरी ताकस से कहके आया माफ करियेगा कुरान मजीद के किसी पन्ने पे बुर्खे का जिकर नहीं है और हमारे घुंगट पे तुम जब सवाल उठाओ तो यह ध्यान लगना कि हिंदूों में घुंगट की परमपरा नहीं है यह आप सास सो साल पहले जब आये थे तो आप हमसे मत कहिए हमने घुंगट परमपरा इसलिए नहीं की आपकी आँखों में जो वैशी पन था उसको रोकने के लिए हमने की हमारे यहां तो लोग घोड़े पे लड़ने जाती है हमारी ओरते तो आपके यहां बुर्खे में बैठती हैं बात अलगे आप रखें बुर्खे में आप रखें उने हमने मने नहीं किया क्योंकि आपके हां तो उसे प्रॉपटी समझते हैं हमारी यहां नहीं समझतें लहाजा बहुत सारे लोग जब कोई भी नरेटिव कहते हैं तो ये भारत के लिए खत्रा हो नहीं सकते